मेरे दो तीन तमाचे मार दिए, चश्मा तोड़ दिया, ही खून भरा मेरे। चश्मा तोड़ दिया, ही खून भरा मेरे।
की है?
मैंने कि, किससे कहूँ सर, आप ही लोग थे यहाँ। डीके सिंह ने मारा है, मेरे दो तमाचे मारे।
ठीक है सिंह साहब। बहुत बढ़िया। मतलब प्राधिकरण प्राधिकरण बुलवा के यहाँ पर आवंटियों को मार कोई नहीं सुनवाई होती है। ये केवल मार, मारने के लिए बुलवाया जा रहा है।
मैंने कब्जा करा मेरे पास हर प्रूफ है।
कोई पूछ ले कि यूपी में काबा तो पुलिस पहुँच जाया करती है। योगी जी यूपी की जनता को उनकी समस्याओं के हल का दिलासा बार बार देते हैं कि होगा, आपकी समस्या का हल होगा। बाकायदा अधिकारियों के आगे जनता दरबार लगा दिया जाता है। लेकिन अगर एक तकरीबन सत्तर साल के बुजुर्ग की समस्या का भी कोई निदान ना किया जाए दोस्तों, हल ना निकाला जाए, तो क्या ये नहीं पूछा जाना चाहिए कि यूपी में काबा? यूपी से एक ऐसा मामला सामने आया जहाँ सरकारी अधिकारी पर बुजुर्ग को थप्पड़ मारने का आरोप लगा है। जी हाँ, एक नहीं, दो दो थप्पड़। उस बुजुर्ग का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। आपको इस खबर में न सिर्फ वीडियो दिखाएँगे, इस मामले से जुड़ी तमाम जानकारी भी आपको इस वीडियो में हम देंगे। दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं the nation. कभी आपने सरकारी अधिकारियों का रौब देखा है दोस्तों? रौब जो उनके दिमाग पर चढ़ा रहता है, आरोप भी लगता है उनके ऊपर कि वो रौब झाड़ते रहते हैं। अगर आपने नहीं देखा है ये रौब, तो यूपी की राजधानी लखनऊ से जो मामला सामने आया है वो आप सुनेंगे तो आप समझ जाएँगे, आप देख भी पाएँगे कि आखिर हम किस रौब की बात कर रहे हैं। इस वीडियो की शुरुआत में जो तस्वीरें आपने देखी वो तमाम तस्वीरें यूपी की राजधानी लखनऊ की बताई जा रही है, जहाँ प्राधिकरण भवन में बुजुर्ग का ये आरोप है कि उन्हें थप्पड़ मारा गया। इस वक्त आपके स्क्रीन पर आपको हम दैनिक भास्कर की खबर दिखा रहे हैं। ये खबर साफ तौर पर कहती है दोस्तों कि लखनऊ विकास प्राधिकरण यानी लखनऊ डेवलपमेंट अथॉरिटी एलडीए, यहाँ इस, इसके दफ्तर में एक अधिकारी पर बुजुर्ग को थप्पड़ मारने का आरोप लगा है। तकरीबन उनहत्तर साल के मुकेश शर्मा लखनऊ विकास प्राधिकरण में आवंटित मकान पर कब्जा दिलाने के लिए अफसरों के पास पहुँचे थे। अब मामला अभी का नहीं है, 19 साल पुराना मामला है, अभी तक चलता आ रहा है। बुजुर्ग ने आरोप लगाया कि जन सुनवाई के दौरान उनके साथ बदसलूकी हुई। इस बदसलूकी का आरोप और किसी पर नहीं लगा, बल्कि प्राधिकरण के अधिकारी डीके सिंह पर यह आरोप लगा है। ये सब कुछ गोमती नगर के विपिन खंड में मौजूद प्राधिकरण भवन है, वहाँ हुआ है, जहाँ पर जनता दरबार लगाया गया था उनकी बातें सुनने के लिए। बुजुर्ग ने आरोप लगाया कि बुजुर्ग अपनी फरियाद लेकर पहुँचे थे, जहाँ प्राधिकरण के अधिकारी डीके सिंह ने अपना आपा खो दिया और गुस्से में बुजुर्ग को दो थप्पड़ मार दिए, जिसके बाद बुजुर्ग ने मौके पर ही हंगामा शुरू कर दिया। आपको हम पहले तो दिखा, दिखाते हैं कि बुजुर्ग के क्या आरोप हैं, उन्होंने क्या आरोप लगाए हैं, एक छोटा क्लिप आपको दिखाते हैं, उसके बाद इस पूरे मामले की जानकारी आपको देंगे। दोस्तों वीडियो देखिए।
मेरे दो तीन तमाचे मार दिए, चश्मा तोड़ दिया, ही खून भरा मेरे।
अच्छा इसकी शिकायत आपने कहीं की, की है?
मैंने कि किससे कहूँ सर आप ही लोग थे यहाँ पे सब जनता थी उनके सामने मैंने कहा ये चौकी इंचार्ज आए इनसे कह रहा हूँ।
हम्म हम्म।
जी तो बुजुर्ग का कहना है कि जो हुआ है सबके सामने हुआ है। अधिकारी ने बकायदा थप्पड़ मारा है, थप्पड़ मारने के साथ ही उनका चश्मा भी तोड़ दिया है। इस तरीके से थप्पड़ मारा कि खून भी निकल आया, ये भी आरोप लगा। इस बुजुर्ग ने यह भी कहा कि जो आपको दैनिक भास्कर की खबर के हवाले से इस वक्त हम बता भी रहे हैं दोस्तों, दैनिक भास्कर की खबर के मुताबिक मुकेश शर्मा नाम के ये बुजुर्ग हैं, इनकी अगर माने तो 19 साल से वो लगातार प्राधिकरण भवन के चक्कर काट रहे हैं, लेकिन उन्हें मकान पर अभी तक भी कब्जा नहीं मिल पाया है। बुजुर्ग ने प्राधिकरण के अधिकारियों, कब्जेदारों की मिलीभगत का भी आरोप लगाया और उन्होंने कहा कि 2009 से उनके मकान पर कब्जा हो रखा है। 2012 में जब कहीं सुनवाई नहीं हुई तो मजबूरन उन्हें हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाना पड़ा, वो हाईकोर्ट पहुंचे। वहां से ये बुजुर्ग कब्जा दिलाने का आदेश लेकर आए हैं, उसके बावजूद भी किसी तरीके की कोई कार्यवाही अधिकारियों की तरफ से नहीं की गई, ऐसा आरोप लगाया है इस बुजुर्ग ने। आरोप यह भी है कि बड़ी मुश्किल से अपने ना, नाम पर उन्होंने रजिस्ट्री करवाई। 2021 में हुआ ये कि प्रभारी जो अभिषेक प्रकाश थे उस वक्त प्रभारी थे, उनसे उन्होंने अफसरों को कब्जा कराने का आदेश भी दे दिया कि जाइए और कब्जा करवाइए इनके लिए, लेकिन इसके बाद भी कुछ नहीं हुआ। इसी पर बुजुर्ग का यह आरोप है दोस्तों कि बड़े से बड़े अफसर कब्जा करने वाले अधिकारियों से मिले हुए हैं, इनकी मिली भगत है, इसीलिए मेरी कोई सुनवाई नहीं कर रहा है। हालांकि इस पूरे हंगामे के बाद मुकेश शर्मा की बातों को लखनऊ विकास प्राधिकरण के वीसी हैं इंद्रमणि त्रिपाठी, जैसा दैनिक भास्कर की खबर कहती है, उन्होंने उनको बुलाया और उनकी समस्या को सुना, समस्या का हल निकालने का आश्वासन भी दे डाला है। हो सकता है देखिए वीसी साहब समस्या को सुन ले, उसका हल निकाल भी दे, मगर भरोसा रखना चाहिए, ये कहना सही नहीं होगा दोस्तों। क्या आप भरोसा रख सकते हैं? इस वक्त सोशल मीडिया पर लगातार इस मामले की चर्चा हो रही है, साथ ही इसका वीडियो जो है वो भी तेजी से वायरल हो रहा है दोस्तों, धड़ल्ले से वायरल हो रहा है। सवाल सिर्फ एक पूछा जा रहा है कि बुजुर्ग आवंटियों को बुलाकर क्या वाकई में अधिकारीगण इसी तरीके का सलूक करते हैं? क्योंकि अगर ऐसा हो रहा है और बहुतों के साथ हो रहा है तो ये चिंता का विषय है और इसे नकारा नहीं जा सकता। इस पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी को खुद संज्ञान लेना पड़ेगा। जिन अधिकारियों पर यह रवैया अपनाने का आरोप लग रहा है उन पर भी कार्यवाही होनी बहुत जरूरी है महाराज जी, ताकि कोई बुजुर्ग आगे से इस तरह सालों साल प्राधिकरण के चक्कर ना काटे। साथ ही जब जाए तो उसकी समस्या सुनने के बजाय उसे थप्पड़ ना जड़ा जाए, क्योंकि अगर ये हो रहा है तो ये बेहद शर्मनाक है, जिसकी जितनी निंदा की जाए उतनी कम है। बहरहाल दोस्तों, इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।